नामदेव जी की सात सौ बावनवीं जयंती के उपलक्ष्य पर श्री नामदेव सेवा समिति मेवाड़ महासभा के तत्वाधान में आयोजित विवाह सम्मेलन में शुक्रवार को नामदेव समाज के युवक व युवतियों ने कोटड़ी श्याम दरबार में फेरे लेकर एक दूजे के हमसफर बने। नामदेव समाज के भव्य कार्यक्रम में राज्य मंत्री धीरज गुज्जर सहित बड़ी संख्या में अतिथि पहुँचे एवं वर वधुओं को शुभाशीष देकर सुखी दाम्पत्य जीवन की कामना की। मेवाड़ महासभा नामदेव समाज के 19 जोड़े कोटड़ी श्याम दरबार में विवाह करने पहुँचे। सुबह साढ़े आठ बजे गाजे बाजे के साथ वर वधुओं की बिंदोली निकाली गई। बैंड की धुन पर समाज जन नाचते गाते हुए सदर बाजार चौकी का मंदिर होते हुए मुख्य बाजार से मंदिर पहुँचे, जहाँ समाज जनों ने अगुवानी की सवा दस बजे तोरण की रस्म पूरी करने के बाद वर वधु पानी ग्रहण स्थल पर पहुँचे, जहाँ गायत्री परिवार के विद्यावान पंडितों ने वर वधुओं का मंत्रोच्चारण के साथ सात फेरे करवाकर अग्नि के समक्ष एक दूजे को हमसफर बनाया। राज्य मंत्री गुज्जर ने वर वधुओं को उपहार स्वरूप चांदी के सिक्के व कंबल दी। इस दौरान संरक्षक मंडल के रतन देवी तौलम्बिया, गंगा देवी बुला, गीता देवी लुंडर, मदन लाल लुंडर, कैलाश चंद्र बुला, ओम प्रकाश बुल्ला, अध्यक्ष सुरेश मेहर, राजेंद्र नहरिया, भैरूलाल छापरवाल, विनोद चापरवाल, पुलिस उपाध्यक्ष पवन कुमार भदौरिया, तहसीलदार रामजी लाल गुज्जर, पूर्व उप प्रधानमंत्री मनीष गुज्जर, महेंद्र टेलर, दीपक टेलर, विनय टेलर सहित नामदेव समाज के पदाधिकारी एवं समाजजन मौजूद रहे। कोटड़ी बनका खेड़ा गाँव में गुरुवार सुबह जन स्वास्थ्य अभियांत्रिक विभाग के अधिकारी राकेश खोईवाल के निर्देशन में माया जन विकास सेवा संस्थान के सहयोग से जल जीवन मिशन के तहत छात्र छात्राओं ने जन जागरूकता रैली निकाली। ब्लॉक कोटड़ी सुपरवाइजर विष्णु कुमार सैन ने बताया कि बच्चों ने रैली से लोगों को जागरूक किया है। इस दौरान प्रिंसिपल जोगेंद्र सिंह, हरिप्रकाश, प्रभा कुमारी, मोची अनिल ओझा, सुधाकर लड्डा मौजूद रहे। रायला कस्बे में आनंद आश्रम में चल रही भागवत कथा पंडित दुर्गेश चतुर्वेदी द्वारा भगवान श्री कृष्ण के बाल चरित्र पर वर्णन किया गया। भगवान ने पूतना वध, अघासुर और बकासुर कालिया नाम मर्दन एवं अनेक बाल लीलाओं का वर्णन सुनाया। बाल कन्हैया ब्रज की गोपियों संग चीरहरण की लीला एवं महारास का प्रसंग सुनाया। आज कथा में दिखावा और अंधश्रद्धा को त्याग कर सत्कर्म में लगना चाहिए। दिखावे का सत्संग करना व्यर्थ है। दिखावे के चक्कर में मनुष्य अपने जीवन को स्वयं बर्बाद कर लेता है। अतः अंधभक्ति एवं दिखावा त्याग कर सच्ची श्रद्धा से भगवत भक्ति करनी चाहिए। श्रद्धा ऐसी हो कि सभी भेद मिट जाए। जब तक जीवन में भेद बना रहेगा तब तक कोई भी काम आसान नहीं होगा। जिस दिन हमने तेरा मेरा त्याग कर सर्वस्व को अपना लिया, सभी जगत के मनुष्य को अपना मान लिया, सभी जीवों को हमने अपना मान लिया, अपने पराये का भेद जिस दिन मनुष्य के जीवन से चला गया, यही उपलब्धि भगवान की सबसे बड़ी भक्ति है। सभी जीवों के प्रति समान हो जाना भगवान श्री कृष्ण की भक्ति है। जैसे गोपियों के हृदय से अपने पराये का भाव निकल गया तो सभी गोपियां भगवान श्री कृष्ण के साथ महारास में एकाकार हो जाती है। जो गोपी है वही कृष्ण हो जाते हैं, जो कृष्ण है वही गोपी हो जाते हैं। अतः हम सभी मनुष्यों को ऊंच नीच का बड़े छोटे का, अगड़े पिछड़े का भेद त्याग कर एक हो जाना चाहिए। जय श्री कृष्ण। इसी दौरान कृष्ण भगवान के छप्पन भोग लगाकर आरती कर प्रसाद वितरण भी किया।
ये चढ़ावे बंसी वालो वे छप्पन भोग लाई वे ब्रज की गोप्या आई वे छप्पन भोग लाई दर दर परिवर आयो जरा सो।
श्री बांके बिहारी लाल की। अच्छा एक बार निवेदन करूँगा दोनों हाथ। जय गोपाल जय राधे रमण हरि गोविंद।
रायला क्षेत्र गांगलास ग्राम पंचायत के कार्यालय में आयोजित क्रिकेट प्रतियोगिता का उद्घाटन किया। ग्रामीणों द्वारा आयोजित पाँच दिवसीय प्रतियोगिता का उद्घाटन अतिथियों द्वारा किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि आसीन हुरड़ा विधायक जब्बर सिंह सांखला, गौशाला गौदर्शन के संस्थापक महिपाल सिंह चौधरी, समाज सेवक भंवर सिंह सिसोदिया के द्वारा फीता काटकर क्रिकेट प्रतियोगिता का उद्घाटन किया गया। इस मौके पर अध्यक्ष भारत सिंह सिसोदिया, उपाध्यक्ष राजाराम वैष्णव, कप्तान भगवत सिंह, उप कप्तान यशपाल सिंह, सचिव पिंटू सिंह सिसोदिया, सहायक सचिव शिवराज गुज्जर व कार्यकर्ता नारायण सिंह सिसोदिया, बाबूलाल, महावीर चौहान, कैलाश चौहान, मुकेश गुज्जर मौजूद रहे थे। इकतीस अक्टूबर को ऑस्टेडो अखाड़ा एसोसिएशन ऑफ राजस्थान की मीटिंग उदयपुर में आयोजित की गई, जिसमें उपनगरपुर के प्रेम कुमार विश्नोई को ऑस्टेडो अखाड़ा राजस्थान सचिव विजय शर्मा ने अध्यक्ष पद पर प्रेम कुमार विश्नोई को नियुक्त किया एवं निर्देश दिया कि शीघ्र अपनी जिला कार्यकारिणी घोषित कर एसोसिएशन को मजबूती प्रदान करे एवं खेल को बढ़ावा देवे। उपनगरपुर पहुँचने पर विश्नोई का भव्य स्वागत किया गया तथा भीलवाड़ा में खुशी की लहर छा गई। पूर्व में विश्नोई का श्रवण कुमार विश्नोई, गिरिराज विश्नोई, जगदीश राजोरा, सत्यनारायण विश्नोई, चेतन चौबे सहित जोड़ो संघ रतन आचार्य रघुनंदन विश्नोई आदि ने बधाई दी एवं उज्जवल भविष्य की कामना की। धर्म के प्रति प्रेम व आस्था आज भी देखने को मिलती है। ऐसी ही झलक भीलवाड़ा जिले के गुड़ला में देखने को मिली। अवसर था खाटू श्याम जी के जन्मदिवस पर रथ पर बिराजे पुष्प फूलों से श्रृंगारित खाटू श्याम जी को बैंड बाजे पर नाचते महिला पुरुष साथ चल रहे थे। साथ ही साथ पुष्प वर्षा गुलाल से सरोबार खाटू श्याम जी के जयकारे लगाते हुए चल रहे थे। जुलूस ग्राम पंचायत से बस स्टैंड, बड़े मंदिर, जैन मंदिर, कारीखुड़ी बाजार से होते हुए वापसी पंचायत भवन के पास लक्ष्मीलाल दादीच के घर पहुँचे। लाड देवी, पूजा देवी, शांता देवी दादीच, दुर्गा देवी, वैष्णवा लक्ष्मीलाल, आशीष कुमार, गोविंद दादीच, रघु शर्मा आदि उपस्थित थे।
शंकराचार्य की हालत है।